हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में अपने पढ़ेंगे आज floral biology of cowpea. सबसे पहले अपने देखते हैं कि ये प्लांट किस टाइप का होता है। Cowpea is a herbaceous, ठीक है, ये एक हर्ब है एंड एनुअल प्लांट। किस प्रकार का प्लांट है? एक एनुअल प्लांट है। नेक्स्ट अपने देखते हैं इसमें इनफ्लोरिसेंस, कि इनफ्लोरिसेंस कौन सा होता है, कहाँ पर प्रेजेंट होता है, कैसे प्रेजेंट होता है। The cowpea consist of an unbranched axillary raceme inflorescence. इसमें पुष्पक्रम कौन सा होता है? रेजिम होता है। कहां पर प्रेजेंट होता है? In which a bunch of flower are found on the top of peduncle in the leaf axis. कि लीफ का जो एक्सिस पार्ट होता है, जो पत्ती का कक्षस्थ भाग होता है, वहां से एक पुष्पावली वृंत या पिडंकल निकलता है और उस पिडंकल के टॉप पर या शीर्ष भाग पर फ्लावर का एक बंच या एक क्लस्टर पाया जाता है, मतलब एक गुच्छा पाया जाता है। और उस फ्लावर के गुच्छे को या उस फ्लावर के बंच को अपने कौन सा इनफ्लोरिसेंस बोलते हैं? रेजिम। जैसे इस डायग्राम में आप देख सकते हो, ये जो डायग्राम है किसको शो कर रहा है? रेजिम इनफ्लोरिसेंस या रेजिम पुष्पक्रम को। देखिए जैसे इसमें यहां पर ये क्या है, एक स्टेम है, ये स्टेम है। इस स्टेम में ये क्या है, लीफ, लीफलेट। इसका जो एक्सिस वाला पार्ट है, कक्षस्थ भाग है, यहां से क्या निकलता है, पिडंकल, मतलब पुष्पावली वृंत। और इसके जो टॉप पर पिडंकल के एपिकल भाग में या शीर्ष भाग में क्या पाया गया है, फ्लावर क्लस्टर, मतलब पुष्पों का गुच्छा। तो इस प्रकार ये जो इनफ्लोरिसेंस है वो प्रेजेंट होता है और उसमें काफी सारे फ्लावर गुच्छे में पाए जाते हैं। नेक्स्ट अपने देखते हैं इस डायग्राम के बाद, जैसे इसमें लिखा है कि each flower is bisexual and pedicellate, कि इनफ्लोरिसेंस के अंदर जितने भी फ्लावर पाए जाते हैं सभी किस प्रकार के होते हैं, बाइसेक्सुअल, मतलब उसमें दोनों प्रकार के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, एंड पेडिसिलेट, ठीक है, कि उनमें जो पुष्पावली वृंत है वो पाया जाता है, पेडिकल पाई जाती है। Each flower has five green sepal which are interlinked. Her flower bisexual है और इसके साथ साथ हर फ्लावर में पांच ग्रीन सेपल पाए जाते हैं, मतलब बाह्य दल पाए जाते हैं ग्रीन कलर के, जो आपस में जुड़े होते हैं, इंटरलिंक्ड होते हैं। नेक्स्ट है कि each flower has five petal. Her flower के अंदर पांच पेटल या दल भी पाए जाते हैं जो व्हाइट और लाइट पर्पल कलर के होते हैं, ठीक है, व्हाइट और लाइट पर्पल कलर के होते हैं। और इनका जो एस्टिवेशन है वो किस प्रकार का होता है, वैक्सिलरी एस्टिवेशन होता है। विन्यास किस प्रकार का होता है, वैक्सिलरी, मतलब इसमें आपने पहले भी पढ़ा हुआ है कि इसमें तीन टाइप के जो पेटल हैं वो पाए जाते हैं। जैसे इसमें लिखा हुआ है, सबसे पहला है स्टैंडर्ड, इस डायग्राम में भी आप देख सकते हो जो स्टैंडर्ड है वो कहाँ पर पाया जाता है, अपर वन लार्ज पेटल की सबसे ऊपर की ओर एक बड़ा पेटल पाया जाता है जिसे अपने बोलते हैं स्टैंडर्ड या वैक्सिलम, जो एक होता है। सेकंड होते हैं विंग, दो लेटरल मीडियम पेटल। विंग कितने प्रेजेंट होते हैं, विंग दो पाए जाते हैं, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है विंग कितने हैं, दो, ठीक है, लेटरल। फिर है कील, सबसे नीचे जो छोटे साइज के हैं वो कितने हैं, कील, जो भी कितने नंबर होते हैं उनके भी दो। The lower two small petal inside, इसके अंदर क्या होते हैं, which stamen and carpel remain enclosed, इनके द्वारा जो स्टेमन और कार्पल हैं वो क्या होते हैं, कवर रहते हैं। In this condition self pollination occurs, जिसके कारण इसमें स्वपरागण होता है, and which is called cleistogamy. ठीक है, कि ये फ्लावर हमेशा बंद रहता है जिसके कारण इसमें स्वपरागण होता है, और इस जो कंडीशन को अपने क्या बोलते हैं, क्लिस्टोगैमी या अनुन्मीलता। नेक्स्ट अपने इसके बाद बात करें कि फ्लावर के अंदर जो स्टेमन और कार्पल की कंडीशन क्या होती है, तो इसमें अपने देखें कि each flower has ten stamen. Her flower के अंदर स्टेमन कितने होते हैं, दस स्टेमन या दस पुंकेसर होते हैं, जैसा आपने पहले भी पल्सेस के अंदर पढ़ा है। Which are found in two group, दस स्टेमन दो ग्रुप के अंदर डिवाइड होते हैं, नाइन प्लस वन, नौ स्टेमन अलग होते हैं, एक स्टेमन फ्री होता है। That is stamen are diadelphous. ये जो इस प्रकार की कंडीशन है स्टेमन की, या स्टेमन का जो इस प्रकार की अरेंजमेंट है, व्यवस्था है, उसे अपने क्या बोलते हैं, डाई एडेल्फस, हिंदी में से बोलते हैं द्विसंगीय। इसमें अपने देख सकते हैं क्लियर कि एक सिंगल स्टेमन है, ये सिंगल स्टेमन अलग है और नौ स्टेमन एक क्लस्टर में है, एक गुच्छे में है, जिसे अपने बोलते हैं स्टेमिनल क्लस्टर। नौ है और एक सिंगल स्टेमन अलग है, और इस कंडीशन को अपने क्या बोलते हैं, डाई एडेल्फस या द्विसंगीय पुंकेसर। स्टेमन के बाद अपने देखते हैं कार्पल की कंडीशन कि each flower has one carpel. Flower bisexual था, पाँच सेपल थे, पाँच पेटल थे। पाँच पेटल किस प्रकार का एस्टिवेशन था, वैक्सिलरी। दस स्टेमन थे, नाइन प्लस वन की अरेंजमेंट थी, मतलब डाई एडेल्फस थी। इसके बाद अपने पढ़े कि इसमें कार्पल कितने हैं, तो एक कार्पल है, ठीक है, और उसमें ओव्यूल कितने हैं, ten to fifteen ovule present हैं। और ओव्यूल का जो प्लासेंटेशन है, मतलब उनकी अरेंजमेंट किस प्रकार की होती है, मार्जिनल, वो सीमांत क्षेत्रों में या किनारों पर जुड़े होते हैं। ठीक है, तो ये अपने याद रखना है थोड़ा सा। नेक्स्ट अपने बात करें इसके बाद पॉलिनेशन और फ्रूट की। तो देखिए पॉलिनेशन अपने जब फ्लावर की स्ट्रक्चर देख रहे थे तो वहाँ पर आया था क्लिस्टोगैमी, ठीक है, मतलब जिसमें पेटल के द्वारा जो स्टेमन और कार्पल है वो कवर्ड रहते हैं।
ठीक है, मतलब फ्लावर ओपन ही नहीं होता। तो जब फ्लावर ओपन ही नहीं होगा तो दूसरे प्लांट का कोई भी पॉलन ग्रेन वहाँ पर नहीं आ पाएगा। तो जब दूसरे प्लांट का पॉलन ग्रेन वहाँ पर नहीं आ पाता तो इसका मतलब है कि उसमें नेचुरली कौन सा पॉलिनेशन होगा? Self pollination. तो naturally cowpea is a self pollinated crop. ठीक है, क्यों होती है? क्योंकि इसमें क्लिस्टोगैमी प्रेजेंट होती है। Cleistogamy is found in the flower of cowpea. एक इसमें आप ये भी पॉइंट याद कर सकते हो, ये भी पॉइंट आप ऐड कर सकते हो कि flowering occur in cowpea for 11 to 14 days. Cowpea के अंदर जो पुष्पन है, जो फ्लावरिंग है, वो 11 टू 14 दिनों तक चलती रहती है। 11 से 14 दिनों तक वो पुष्पन की प्रक्रिया है वो चलती रहती है। अपने फ्रूट की बात करें, फल की बात करें तो सभी पल्सेस का जो फ्रूट है उसे अपने क्या बोलते हैं? पॉड और लेग्यूम। ठीक है, इसकी लेंथ कितनी होती है? 10 टू 23 सेमी, ये लॉन्ग होता है। ठीक है, कि फ्रूट पॉड और लेग्यूम है जिसकी लेंथ होती है 10 से 23 सेमी। और आपको पता ही है कि कार्पल के अंदर जितने ओव्यूल होंगे उतने ही फ्रूट के अंदर क्या होंगे? सीड होंगे। तो कार्पल के अंदर 10 टू 15 ओव्यूल थे, जो आफ्टर फर्टिलाइजेशन वही ओव्यूल किसमें चेंज हो जाती हैं? सीड के अंदर। तो a pod contain 10 to 15 seed. तो ये अपना Cowpea का था floral biology. ठीक है, जिसमें अपने बस मेन मेन पॉइंट अपने पढ़ने होते हैं। ठीक है, इसके Cowpea के बाद अपने नेक्स्ट पढ़ेंगे जो आपकी दूसरी नेक्स्ट पल्सेस होगी पिजन पी। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में अपने पढ़ेंगे floral biology of pigeon की पी के बारे में। Thank you.